आज हम बात करते हैं हरियाणा की प्रसिद्ध Dancer sapna choudhary के बारे में। sapna choudhary जो कि लोकप्रियता की शिखर पर पहुंच चुकी है और जिनके डांस को देखने के लिए लाखों की संख्या में लोग इकट्ठा होते हैं। उनकी अदाएं लोगों को लुभा लेती हैं और वे हरियाणा की सबसे बेहतरीन डांसर मानी जाती हैं। लोक नृत्य पर उनका एकाधिकार है और लोक गीतों पर जो वे एक्टिंग करके गीत प्रस्तुत करती हैं उसकी सभी दूर सराहना की जाती है। लेकिन sapna choudhary अपने इस डांसर बनने से खुश नहीं है। वे ये कहती हैं कि उन्हें डांसर बनने के लिए जो कुछ भी झेलना पड़ा, जो कुछ भी सहना पड़ा, उसके बाद वो किसी को नहीं कहेंगी कि वे डांसर बने। जी हाँ, उन्होंने एक मंच पर बच्चों से अपनी बातें साझा करते हुए कहा कि sapna choudhary बनना बहुत कठिन है, बहुत मुश्किल है और वो कतई नहीं चाहेंगी कि कोई sapna choudhary बने। वो तो ये चाहती हैं कि इस धरती पर डांस ही ख़त्म हो जाए, डांसर ख़त्म हो जाए, यानी कोई दूसरी डांसर ना हो। वे नहीं चाहती हैं कि इस धरती पर डांस हो। जी हाँ, sapna choudhary का यह वीडियो बेहद वायरल भी हो रहा है और अभी तक इसे 1 करोड़ से ज़्यादा लोग भी देख चुके हैं। कुल मिलाकर विचारणीय बात यही है कि हरियाणा की इस चरम बुलंदी पर पहुंची sapna choudhary डांसर ने ऐसा बयान क्यों दिया? आखिर क्या वजह है कि वे डांसिंग की चरम पर पहुंचने के बाद भी डांस से खुश नहीं हैं और अपनी लोकप्रियता से खुश नहीं हैं? वे बच्चों से क्यों कह रही हैं कि वे sapna choudhary बनने का सपना छोड़ दें? sapna choudhary बनना आसान नहीं है, उसके लिए भारी कीमत चुकाना होती है। कुल मिलाकर यह बात बेहद मायने रखती है कि सफलता की सीढ़ी चढ़ चुकी sapna choudhary ने यह बयान आखिर क्यों दिया।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.